दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले इस हफ्ते की विनर की घोषणा, शिव कुमार दो सौ चौरासी इस हफ्ते की विनर हैं, क्योंकि इन्होंने हर एक वीडियो पर ऑलमोस्ट कमेंट किया है, लोगों को रिप्लाई करके हेल्प करी और इनके 50 BUSD ट्रांसफ़र किए जा चुके हैं। शिव कुमार जी को बहुत बहुत बधाई। यदि आप भी पचास डॉलर के विजेता बनना चाहते हैं तो हर एक वीडियोस को गौर से देखिए, ना केवल आप सीखेंगे बल्कि साथ ही साथ आप अर्न भी कर सकते हैं। इस वीडियो में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। 20 बिलियन डॉलर के एक ट्रेड की बात की जा रही है। 20 बिलियन डॉलर बहुत कुछ होते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस महीने, इस माफ़ कीजिएगा, इस हफ्ते में मात्र 120 मिलियन डॉलर का इनफ्लो हुआ है और बिटकॉइन पच्चीस हज़ार डॉलर से इस हफ्ते, मतलब पिछले हफ्ते पच्चीस हज़ार डॉलर से इकतीस बत्तीस तक चला गया है। सोचिए 125 मिलियन अगर ये कर सकते हैं तो 25 बिलियन डॉलर क्या करेंगे। ये सारी चीज़ें, probability of ETF approval is getting higher and higher every day basis, और अगर कोई नेगेटिव फंड है वो सारी चीज़ें भी कवर करूंगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आपको समय से और इंडस्ट्री के अदर प्लेयर्स से आगे रखते हैं। इसलिए आप नोटिस करेंगे कि इंडस्ट्री में कोई इतना प्रॉफिट नहीं बना पाता जितना हम और खासकर हमारे समुदाय के लोग भी बना पाते हैं जो इस वीडियोस को अच्छे से फॉलो करते हैं। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। तो कल की वीडियो के बाद <clears throat> फिर से एक पंप आया, राइट। कल हमने कमेंट किया था, ट्वीट किया था सत्रह घंटे पहले, यानी कि इस वीडियो को बनाए जाने से सत्रह घंटे पहले, यानी कि इस पंप के शुरू होने से पहले कि मुझे ऐसा लग रहा है कि पंप आने वाला है, और उसके तुरंत बाद देखें दो अच्छी लंबी candle I, right. So it's like I think it was it was written on the wall कि बिटकॉइन इकतीस हज़ार को तोड़ने की कोशिश कर रहा है और उसने तोड़ा भी, और इकतीस हज़ार चार सौ तक के जो अपने रिसेंट उसका हाई था तेईस चौबीस जून को जो उसने हिट किया था, उसी हाई से एक तरह से टकरा के वापस आ गया है। मैं इसको, कुछ लोग इसको डर के मारे डबल टॉप भी कह रहे हैं, बट मेरे ख्याल से डबल टॉप ऐसे नहीं बनता है। हालांकि तेईस चौबीस तारीख को प्राइस इसी लेवल पर गया था, बट वहीं उसी लेवल से वापसी करके, क्या होता है ना, जब सारी दुनिया एक ही चीज़ सोच रही होती है तो वो नहीं होती है। <clears throat> सारी दुनिया सोच रही थी कि एक बार बिटकॉइन इकतीस हज़ार पार करेगा तो इस बार तैंतीस हज़ार अगला पड़ाव होगा। हम भी ये सोच के चल रहे थे, नहीं हुआ। अब जब दुनिया ने उसको रिजेक्ट मान के चल दिया, अब होगा। अब आप देखिएगा, <clears throat> I think bitcoin में एक पंप अवश्यंभावी है। आज फोर्थ जुलाई यानी कि यूएस का इंडिपेंडेंस डे है, तो वहाँ पे छुट्टी है, स्टॉक मार्केट नहीं खुलेगी, शायद इस कारण से जो है थोड़ी सी वॉल्यूम कम रह सकती है, बट we know that जब वॉल्यूम कम होती है <clears throat> अक्सर बड़े पंप या बड़े डंप तभी आते हैं। We have to prepare our self. बात करें सपोर्ट लेवल की, इस ट्रेंडिंग लाइन के ऊपर अगर आप देखेंगे प्राइस जब तक यहाँ नीचे नहीं आता मुझे कोई डर नहीं। यहाँ पे भी तीस हज़ार तीन सौ के आसपास अच्छी खासी सपोर्ट है, and I think this support is only going upward. यहाँ पर अगर हम देखें तो यही तीस हज़ार के आसपास की लाइन, जो रेड लाइन हमें बार बार सपोर्ट देती थी, वो भी हमारे पास, तो मुझे ज़्यादा डर नहीं है दोस्तों। इस समय अगर हम तीस हज़ार छः सौ पे हैं तो तीस हज़ार के आसपास हमारे पास मल्टीपल सपोर्ट्स हैं। मैं स्टॉक मार्केट की बात कर रहा था, आज इंडिपेंडेंस डे के चलते स्टॉक मार्केट बंद है, बट मैं आपको बता देना चाहूँगा स्टॉक मार्केट में फ्यूचर्स ओपन है, फ्यूचर्स में अच्छी खासी ग्रीन बढ़त दिखाई दे रही है और इसके चलते मेरा मानना है कि एक अच्छा खासा वेज फॉर्मेशन है। Wedge formation, flag formation, bullish pattern है, कंटिन्यूएशन पैटर्न है। एंड आई थिंक कल अगर स्टॉक मार्केट खुलती है, unless there is a negative news, I think you are going to see it going to पैंतालीस सौ का लेवल, जो कि ऑरेंज बॉक्स के नीचे का लेवल है, जहां पर उसको रिजेक्शन डेफिनेटली मिल सकती है। बट अगर अच्छा मोमेंटम रहता है, पॉजिटिव मोमेंटम रहता है, जो मेरे ख्याल से असली पॉजिटिव मोमेंटम ना तीसरे हफ्ते में आएगा जब फेड की अगली मीटिंग है और 90% मार्केट इस समय रेट हाइक को एंटिसिपेट करके चल रही है, और रेट हाइक अगर नहीं हुआ then you will see all time high of S and P 500 breaking. अगर हो गया तो मार्केट तो ऑलरेडी उसको फैक्टर करके चल ही रही है, मार्केट उसको ध्यान में रखते हुए 4500 तक पहुंची है। बट अगर रेट हाइक स्किप हो जाता है इस बार फिर से, जैसे गौरतलब है कि जून के महीने में रेट हाइक नहीं हुआ था, पहली बार इन 17 मंथ्स फेड ने रेट हाइक करने की नहीं सोची थी, <clears throat> इस बार मार्केट सोच के चल रही है कि रेट हाइक होगा। Let's see guys, we will see and we will keep you posted. हमने युद्ध की तैयारी कर ली है। हमने कल की वीडियो में आपको बताया था कि मैंने बिटकॉइन के नए बाइंग ऑर्डर्स लगा के रखे हुए हैं, वो बाइंग ऑर्डर्स आपके सामने हैं। तीन बिटकॉइन के बाइंग ऑर्डर एट उनतीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस, जो कि हमारी रेड लाइन भी है। दो एक बिटकॉइन का, अ, लेवल तीस हज़ार दो सौ सत्तर पे और तीन बिटकॉइंस का बाइंग ऑर्डर तीस हज़ार। अब ऑलमोस्ट हमने सात बिटकॉइन के ऑर्डर लगा रखे हैं, यानी कि अगर मैं मोटा-मोटा करूं तो दो लाख दस हज़ार डॉलर के buying orders at no leverage. याद रहे, it's a big bet I am taking, my money is where is my mouth is. <clears throat> मैं आपको खाली यूट्यूब के माध्यम से होपियम देने के लिए ये नहीं कहता हूं कि बिटकॉइन में पंप आएगा। I am showing you with real example and you will be able to see अगर प्राइस डिप करता है तीस हज़ार तक, उनतीस हज़ार आठ सौ तक, I will be a net buyer of seven more bitcoins दोस्तों। और मैं बहुत प्राउड से आपको कह सकता हूं कि जब मैं इतने बड़े रिस्क ले रहा हूं, मैं आपको वीडियो के सेकंड हाफ में बताऊंगा कि कैसे मेरे बहुत सारे भाई होल कॉइनर्स बनने की तरफ बढ़ रहे हैं। होल कॉइनर वो व्यक्ति होता है जिसके पास एक पूरा बिटकॉइन हो। और मेरा ये मिशन है कि इस चैनल के माध्यम से इस बुल मार्केट के दौरान मैं करीब कम से कम सौ होल कॉइनर्स क्रिएट करूंगा। लोग कमेंट करते हैं भैया मैं होल कॉइनर बन गया, मुझे बहुत खुशी होती है। खैर वो मेरी लॉन्ग टर्म, अ, बाइंग स्ट्रैटेजी है, हॉडलिंग स्ट्रैटेजी है, ये मेरी शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है जिस पर मैं आपको रोज अपडेट देता हूँ। हैप्पी टू रिपोर्ट कि अब एक Ethereum cycle bot has become 83% profitable. पहली हमारी बॉट जो है 80% का प्रॉफिट क्रॉस की है out of these six trading bots that are live. And I promised you कि मैं इन सभी बॉट्स को 100% के प्रॉफिट पर लेके जाऊंगा। And I think that's gonna happen very soon, as soon as Bitcoin hits $33,000 of level, and we are just waiting for that. But अगर खुदा ना खास्ता ये प्राइस डिप करता है उनतीस हज़ार आठ सौ, उनतीस हज़ार पाँच सौ तक, these bots will very smartly डॉलर कॉस्ट एवरेज। अगर आप इन्वेस्टेड मार्जिन पे गौर तलब करें तो 559, 999, 1117। करंट साइकिल में इन बॉट्स ने वेरी स्मॉल इन्वेस्टमेंट करी है। They are waiting for bitcoin to go down and that's how these bots DCA. जब बिटकोईन नीचे जाता है तो ये डीसीए करती हैं, जब बिटकोईन ऊपर जाता है तो प्रॉफिट बुक करती हैं। पैसा ही पैसा इन केस ऑफ अपसाइड और डाउन साइड। इसीलिए इन बॉट्स के स्टाइल को कॉपी करने के लिए इन लिंक्स को यूज़ करें। <clears throat> ये वाले लिंक्स फ्री हैं, ऊपर वाले लिंक्स का मतलब अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको मेरा रेफरल यूज़ करना है, जो कि आप स्किप भी कर सकते हैं। मैं मिलियनर नहीं बनने वाला हूं आपके रेफरल को देखकर। अगर आपको कहीं और से प्रॉफिट होता है अकाउंट क्रिएट करके, या आपका ऑलरेडी अकाउंट है, प्लीज़ उसे यूज़ करें। बट ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी सीखने के लिए आप हमारी वीडियोस को यूज़ कर सकते हैं। <clears throat> So that is all about my trading style guys. Let's jump into the fundamental side of the things. Market में कितनी सारी बुलिश चीज़ें हो रही हैं, सितारे अलाइन कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा वीडियो के स्टार्टिंग में 120 मिलियन डॉलर का इनफ्लो मात्र हुआ है लास्ट वीक्स में by क्रिप्टो funds. Institutions are hodling like never before. मैंने पिछले 3 साल में एटलीस्ट नहीं देखा, इंक्लूडिंग 2021, इंस्टीट्यूशनल इंटरेस्ट बिटकोईन में इतना ज़्यादा आ रहा है। आपके सामने जो फोटो है वो श्रीमान ब्रेट हैरिसन की है। ये जो है गैलेक्सी डिजिटल के फाउंडर हैं और इन्होंने भी कहा है कि बिटकोईन का स्पॉट ईटीएफ के अप्रूव होने के चांसेस आर फेयरली हाई। इनके पास 6 लाख से ज़्यादा बिटकोईन है। गैलेक्सी जीबीटीसी अगर आपने सुना होगा, ग्रे स्केल बिटकोईन ट्रस्ट, इनके पास 6 लाख से ऊपर बिटकोईन और इनका मानना है कि बिटकोईन का ईटीएफ अप्रूवल अवश्यंभावी है। और एक और बात बताऊं, अगर आपको याद होगा एक हफ्ते पहले एक फंड आया था, ये सच्चाई आई थी कि गैरी गैंसलर एसईसी ने कहा है कि ईटीएफ के अंदर supporting documents are inadequate, resubmission was asked. तो उसके लिए क्योंकि उन्होंने कहा था कि कस्टोडियन कौन है, इसलिए ब्लैक रॉक के भी ईटीएफ अप्रूवल पे एक सवाल निशान उठा था। उस दिन मार्केट थोड़ा सा डाउन भी हुई थी, उस पर क्लैरिटी आ चुकी है। BlackRock has refiled for spot bitcoin ETF, the resubmission was dated 29 June. Nasdaq ने इसको रीशेयर किया है and they have added Coinbase as the exchange for tallying the price. ये सवाल उठा था, गैरी गैंसलर ने सवाल किया था ब्लैक रॉक से कि आपका कस्टोडियन कौन है, आंसर था नैस्डैक, और आपका प्राइस टैली किससे होगी, उन्होंने आंसर दिया है कॉइनबेस, राइट। सो अब यहाँ पर सर्वेलेंस एग्रीमेंट बताया गया है, Nasdaq and BlackRock will get into a joint agreement of security surveillance, यानी कि आपकी जो कस्टडी में जितने भी बिटकोईन खरीदे हैं आपके कस्टमर्स के बिहाफ पे, उनकी टैली हर रोज होगी। This will give a huge boost to this application. That is one big news. ETF approval is around the corner. Another massive news जो जिसका मैं सबसे बड़ा फैन हूं वो है Net positions by shrimps. Shrimps कौन होते हैं बिटकॉइन के टर्म में? जिनके पास लेस देन वन बिटकॉइन होता है। अगर आप ये ट्रेंड लाइन देखिए ऑरेंज कलर की, it is rapidly going up. 2021 से भी ज़्यादा, 2022 से भी ज़्यादा, आज की डेट में 2023 जून तक 1.3 million bitcoins are held by shrimps. Number of shrimp addresses are at the all time high. और अगर आप ये माउंटेन्स देखेंगे, ये माउंटेन्स में बड़े-बड़े जंप तब आते हैं जब बिटकॉइन के प्राइस में जंप आते हैं। जनवरी में आया था बड़ा माउंटेन और अब जून में आया है। पीपल श्रिम्प्स, रिटेल यूजर्स यानी कि ज़्यादातर तब अट्रैक्ट होते हैं जब बिटकॉइन का प्राइस चढ़ने लगता है। एंड ये तो बस शुरुआत है दोस्तों। मेरा मानना है with in no time 2 million से ज़्यादा bitcoins will be held by shrimps, which is a good sign. Volatility कम होती है जब bitcoin is spread across more owners. अब यहाँ पर कैमरून विंकलवोस जो कि फेसबुक के को फाउंडर थे, ये अब एक्सचेंज चलाते हैं क्रैकन के नाम से, बड़ी एक्सचेंज है। इन्होंने एक ओपन लेटर लिखा है बैरी सिल्बरटॉस को, जो कि ग्रे स्केल बिटकॉइन ट्रस्ट के जेनेसिस ग्लोबल के फाउंडर हैं। इन्होंने उनके ऊपर फिर से एक आरोप लगाया है कि 1.2 बिलियन डॉलर का asset that are trapped in Genesis which were owned by Kraken needs to be released by DCG, Digital Currency Group that operates Grayscale Bitcoin Trust also. ये एक थोड़ा सा नेगेटिव न्यूज़ है। मैंने आपको वीडियो के प्रारंभ में कहा था, yes there will be chances of Bitcoin up and down, yes one FUD can take Bitcoin down, और ये लोग फाइल कर रहे हैं एक लॉ सूट अगेंस्ट डीसीजी। दोस्तों जो लोग वीडियो अंत तक नहीं देखते ना, वो मुझे आरोप लगाते हैं कि मैं केवल पॉजिटिव बातें करता हूँ। I share all type of news with you, whether positive negative. अब अगर ये लॉ सूट होता है तो there will be a there will be a risk on Bitcoin price, क्योंकि ग्रे स्केल बिटकॉइन ट्रस्ट के पास जैसे मैंने कहा छः लाख पच्चीस हज़ार बिटकॉइन है वर्थ उन्नीस बिलियन डॉलर, और बाकी अदर होल्डिंग्स भी हैं। अगर जीबीटीसी को, ग्रे स्केल कंपनी को, जेनेसिस ग्लोबल को 1.2 बिलियन डॉलर का लॉ सूट सेटल करना पड़ सकता है क्रैकन के, के, के फेवर में, तो देर इज़ अ चांस कि जीबीटीसी को शायद अपने कुछ बिटकॉइन बेचने पड़े। शायद इस रिस्क से मैं आपको बार-बार अवगत कराता आ रहा हूँ। ऑल्दो पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि जीबीटीसी का प्रीमियम जो है, जो कि माइनस फोर्टी सेवन परसेंट तक चला गया था, वो अब माइनस ट्वेंटी सेवन परसेंट तक चला गया। इंप्रूवमेंट हुई है जीबीटीसी के प्रीमियम रेट पर। बट आज भी अगर आप चाहें तो एक बिटकॉइन एट बीस बाईस हज़ार डॉलर पे खरीद सकते हैं by buying GBTC. That's what premium rate differential is. This is a negative news. I hope कि ये लॉ सूट चलता रहे और जीबीटीसी को अपने बिटकॉइन ना बेचने पड़े। But this is one patch, grey patch on the Bitcoin price कि अगर जीबीटीसी अपने बिटकॉइन बेचता है तो प्राइस पे डाउनवर्ड प्रेशर होगा। And I been telling you this news from last 4 months. I am not saying it is gonna happen tomorrow, but you should know guys. And मेरा काम है आपको बताना ताकि आप एक गूगल अलर्ट लगा, लगा के चलें। जैसे ये लॉ सूट एक नतीजे में आता है कि जीबीटीसी को 1.2 बिलियन डॉलर सेटल करने हैं, I think that's a red flag for you and you can decide your stakes. You may not watch my video every day, but आप एटलीस्ट सीख कर एक गूगल अलर्ट लगा सकते हैं। फिलहाल अगर आप हमारे शिव कुमार भाई की ज़रा जीतना चाहते हैं पचास डॉलर, तो सरल सवाल का जवाब दे डालिए। हमने भी कल पिछले हफ्ते भी ये पूछा था कि क्या इस हफ्ते हम तैंतीस हज़ार का लेवल ब्रीच करेंगे, और मोस्टली आंसर आए थे हाँ। आज मैं उस क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करूंगा दोस्तों। जैसे मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा कि जब जब लोग एक प्राइस की अपेक्षा करते हैं तो वो नहीं होता। लोगों ने तैंतीस हज़ार की अपेक्षा करी, प्राइस इकतीस हज़ार से वापस हो गया। अब लोग अपेक्षा कम कर रहे हैं, तो अब मेरा मानना है कि अब तो प्राइस डेफिनेटली हिट करेगा, बट क्योंकि लोग नाइन्टी परसेंट लोग मान के चल रहे हैं कि तैंतीस हज़ार से रिजेक्शन होगा, I have started believing कि तैंतीस हज़ार भी टूट टूट के प्राइस और ऊपर जाएगा वेरी सून। कमेंट करके अपने ओपिनियन बताइए, अपना बी यू एस डी एड्रेस डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।